हेलो फ्रेंड्स, स्वागत करते हैं आप सभी के Yuvashakti GK Quiz में। तो friend, Bihar steno assistant sub inspector के लिए लेकर हुए शानदार प्रैक्टिस सेट, जो कि प्रैक्टिस सेट थ्री देखेंगे। इससे पहले हम सभी already two practice set complete कर चुके हैं। अगर अभी तक इस टू प्रैक्टिस सेट को नहीं लगाए, दोनों प्रैक्टिस सेट को जरूर लगाइए सभी साथी, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। तो चलिए लगाते हैं आज के इस थ्री प्रैक्टिस सेट को। तो चलिए देखते हैं आज के इस प्रैक्टिस सेट में कौन कितने स्कोर कर पा रहे हैं और कौन नीचे कमेंट बॉक्स में अपना स्कोर को बताते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज के इस प्रैक्टिस सेट को हम सभी। चलिए फर्स्ट क्वेश्चन देखिए, राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 के प्रारूप निम्न में से किसकी अध्यक्षता में गठित समिति द्वारा तैयार किया गया? हर क्वेश्चन के लिए आपको फाइव सेकंड का टाइम दिया जाएगा। इसके अंतर्गत आप अपना आंसर नीचे कमेंट बॉक्स में लगा सकते हैं अगर क्वेश्चन का आंसर पता हो तो। बी राइट आंसर रहेंगे के कस्तूरी रंगन की अध्यक्षता में तैयार किया गया। बी राइट आंसर रहेंगे, याद रखिएगा आप सभी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नागरिकता संशोधन कानून को लागू करने का अधिसूचना किस तिथि को जारी की गई? तो यह की गई थी एक जनवरी 2020 को। ये अपना राइट आंसर रहेंगे, याद रखिएगा एक जनवरी 2020 करेक्ट आंसर रहेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन के क्वेश्चन नंबर थ्री, रक्षा मंत्रालय ने हाल ही में chief of defence staff chief of defence staff CDM को किस वर्ष की अधिकतम आयु सीमा तक सेवा देने के लिए नियमों में संशोधन किया है? तो यह क्या है, पैंसठ वर्ष तक। अब पैंसठ वर्ष तक यह अपना सेवा दे सकता है सीडीएम के अधिकारी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन के क्वेश्चन नंबर फोर, ऑस्ट्रेलियाई के जंगलों में ऑस्ट्रेलियाई के जंगलों में लगी आग से किन वन प्रजाति के आधी आबादी समाप्त होने का मीडिया में दावा किया गया है? तो यह किया गया है कोआला जनजाति का। मीडिया दावा किया है कि कोआला जनजाति जो कि आधी समाप्त हो चुकी है ऑस्ट्रेलिया में लगी आग के कारण। सी अपना राइट आंसर रहेंगे, नोट करेंगे आप सभी। नेक्स्ट क्वेश्चन की हाल ही में एकातेरनी सेकेलारोपोलौ किस देश की पहली महिला राष्ट्रपति निर्वाचित हुई है? तो यह हुई है यूनान देश की, ग्रीस देश की पहली महिला राष्ट्रपति निर्वाचित हुई है। बी अपना राइट आंसर रहेंगे, याद रखेंगे आप सभी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन में से एक से अन्य पिछड़ा वर्ग के वर्गीकरण के लिए गठित पिछड़ा वर्ग आयोग का कार्यकाल छह माह बढ़ाकर कब तक के लिए विस्तारित किया गया है? तो छह माह से बढ़ाकर जो किया गया है वह इकतीस जुलाई 2020 तक किया गया है। कब तक? इकतीस जुलाई 2020 तक। B question is the right answer. Next question question seven, British संस्थान the economist group की इकोनॉमी इंटेलिजेंस यूनिट आईईयू की ओर से जारी लोकतंत्र सूचकांक 2019 में भारत को कौन सा स्थान दिया गया है? तो यह स्थान है इक्यावनवां स्थान है भारत का। भारत को इक्यावनवां स्थान दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन के क्वेश्चन नंबर एट, जुलाई 2020 निम्न में से किस देश को विश्व व्यापार संगठन में पर्यवेक्षण का दर्जा मिला है?
तो यह दर्जा दिया गया है तुर्कमेनिस्तान को दिया गया है। डी राइट आंसर रहेंगे, नोट करेंगे आप सभी, तुर्कमेनिस्तान को दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन के चीनी यात्री फाह्यान ने भारत का वर्णन किया। तो यह किसके शासनकाल में चीनी यात्री फाह्यान ने भारत का वर्णन किया था? चंद्रगुप्त द्वितीय के शासनकाल में, जिसे विक्रमादित्य के भी नाम से जाने जाते हैं। इसका उपाधि था चंद्रगुप्त द्वितीय का उपाधि क्या था? विक्रमादित्य की उपाधि धारण की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन के क्वेश्चन नंबर टेन, चलिए आंसर करेंगे। युद्ध का बाह्य आक्रमण के कारण की गई आपातकाल की घोषणा का संसद द्वारा अनिवार्य अनुमोदन होना चाहिए। तो ये अनुमोदन एक महीना में होना चाहिए, ये अपना राइट आंसर रहेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन क्वेश्चन नंबर इलेवन, शून्य आधार बजट, शून्य आधार वाला बजट सर्वप्रथम लागू हुआ था कहां पे? तो शून्य आधार वाला बजट जो सर्वप्रथम लागू हुआ था वह संयुक्त राज्य अमेरिका में लागू हुआ था। कहां पे? संयुक्त राज्य अमेरिका में लागू हुआ था, यूएसए देश में हुआ था। डी राइट आंसर रहेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, संसार में चाय का प्रमुख उत्पादक देश कौन सा है? तो प्रमुख उत्पादक देश की बात करें तो चीन चाय का सबसे प्रमुख उत्पादक देश है, प्लस में निर्यातक देश भी चीन ही है। नेक्स्ट क्वेश्चन कि यूनानी चिकित्सा विज्ञान का जनक किसे कहते हैं? सी राइट आंसर है हिप्पोक्रेटस को यूनानी चिकित्सा विज्ञान का जनक कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन के निम्न में से किस देश ने मंगल पर अपना पहला स्वतंत्र मिशन तियानवेन वन को लॉन्च किया? तो यह जो किया है वह चीन ने किया है, याद रखिएगा चीन ने किया है, नोट कर लीजिएगा आप सभी, ऑप्शन कट गए, ठीक है ना, चीन कर लीजिएगा, चीन ने किया है। चले नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन स्क्रीन पे प्रतिष्ठित अभिनेत्री श्रीदेवी के जीवन पर आधारित एक पुस्तक जिसका शीर्षक श्रीदेवी गर्ल्स वुमेन सुपर स्टार को तेरह अगस्त दो हज़ार उन्नीस को लॉन्च किया गया था, इस पुस्तक के लेखक निम्न में से कौन है? तो श्रीदेवी गर्ल्स वुमेन सुपर स्टार पुस्तक के लेखक कौन है? सत्यार्थ नायक हैं। सी राइट आंसर रहेंगे, नोट करेंगे सत्यार्थ नायक। लॉन्च कब किया गया था? मोस्ट इंपॉर्टेंट है, तेरह अगस्त दो हज़ार उन्नीस को लॉन्च किया गया है। पुस्तक का नाम श्रीदेवी गर्ल्स वुमेन सुपरस्टार है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्वेश्चन नंबर सोलह, के के वेणुगोपाल को एक साल का विस्तार मिला, वह भारत के किस संवैधानिक पद को शोभूमित करते हैं? तो ये महान्यायवादी को सुभूमित करते हैं। ये अपना राइट आंसर नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्वेश्चन नंबर सेवनटीन, हाल ही में निम्नलिखित में से किस भारतीय राज्य में एक्यूट इंसेफेलाइटिस सिंड्रोम के नए मामले देखे गए हैं, जिसे दिमागी बुखार भी कहा जाता है, ये कहां पे देखे गए हैं? तो ये देखे गए बिहार राज्य में। सी अपना राइट आंसर है, बिहार राज्य में देखे गए हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित में से कौन आरबीआई के ट्विटर अभियान का चेहरा है जो बैंक बैंक ग्राहकों से भुगतान के डिजिटल तरीके अपनाने का आग्रह करते हैं? तो ये है Amitabh Bachchan. D right answer रहेंगे अमिताभ बच्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर 90, लोकसभा की सदस्यता के लिए उम्मीदवार की आयु कम से कम कितनी होनी चाहिए? तो कई बार आप को बताएं कि लोकसभा का सदस्य बनने के लिए कम से कम उम्र कितनी होनी चाहिए? 25 वर्ष होनी चाहिए। अगर यही राज्यसभा का सदस्य बनना है तो 30 वर्ष उम्र होनी चाहिए। अगर पंचायत बनना है, मुखिया बनना है तो उसके लिए इक्कीस वर्ष उम्र होनी चाहिए, ठीक है ना। अगर राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति, राज्यपाल के लिए 35 वर्ष उम्र होनी चाहिए। मतदान के लिए आयु 18 वर्ष। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, मेहर प्रथा का प्रचलन है तो ये मुसलमानों में है। किसमें? मुसलमानों में प्रचलन है। नेक्स्ट क्वेश्चन के दादा साहेब फाल्के पुरस्कार के प्रथम विजेता कौन है? तो इसके विजेता हैं देविका रानी। कौन है? Devika Rani. C right answer रहेंगे। दादा साहेब फाल्के पुरस्कार कब से दिए जा रहे हैं? तो ये उन्नीस सौ उनहत्तर से शुरू हुए थे, याद रखिएगा आप सभी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, इजराइल राज्य की स्थापना कब हुई थी? तो इसकी स्थापना हुई थी 14 जुलाई 1948 को। Option number A right answer रहेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन के लूनी नदी मुख्यतः किस राज्य में बहती है? तो लूनी नदी कहां बहते हैं? राजस्थान में बहते हैं। ए राइट आंसर रहेंगे अपना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, वर्षा ऋतु में वायुमंडल में सर्वाधिक आर्द्रता विद्यमान रहती है। तो ये रहती है मध्यान्ह के समय में। वर्षा में, वर्षा ऋतु में वायुमंडलीय सर्वाधिक आर्द्रता विद्यमान रहती है मध्यान्ह समय में। ए राइट आंसर रहेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, भारत में वित्त आयोग के सदस्यों की नियुक्ति किसके द्वारा की जाती है? तो वित्त आयोग की जब भी बात करें इसके सदस्य की, तो नियुक्ति जो करेगा वह राष्ट्रपति करता है। ए राइट आंसर रहेंगे अपना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित में से किस भारतीय को अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष के एमडी क्रिस्टालिना जॉर्जीवा ने अपनी बाहरी सलाहकार समूह के लिए चुना है? तो यह किसे चुना है? सी राइट आंसर रहेंगे रघुराम राजन को चुना है। C question is the right answer. Next question देखिए, क्वेश्चन है History से, आंसर करेंगे आप सभी। मध्यकालीन हिंदू साहित्य के किस मुसलमान कवि ने अनिवार्यत्र हिंदू पौराणिक नायकों पर काव्य रचना की थी? जितने भी फ्रेंड मेरे साथ जुड़े हैं वीडियो को लाइक जरूर करेंगे आप सभी। एक लाइक आपका मोटिवेशन करवाता है, लाइक करने के लिए नहीं भूलेंगे और अपने दोस्तों में इसे जरूर शेयर कर देंगे। जो भी स्टेनो एएसआई का तैयारी कर रहे हैं उसे जरूर शेयर कर देंगे ताकि वो भी इस वीडियो का फायदा उठा पाए, कुछ उसे भी फायदा हो जाए, तो इसे जरूर शेयर कर देंगे आप सभी। और लाइक करने के लिए आप सभी नहीं भूलेंगे। तो इतना मेहनत करते हैं आप सभी के लिए, तो एक लाइक बनता है, एक लाइक आप सभी जरूर करके जाइएगा।
और इसका PDF आप सभी कहां से डाउनलोड कर सकते हैं? टेलीग्राम से, वहां उपलब्ध करवा देते हैं। टेलीग्राम का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, वहां से आप सभी डाउनलोड करके जरूर पढ़िए। और आप सभी के लिए 800 वन लाइनर History का क्वेश्चन आया हुआ था, अगर अभी तक डाउनलोड नहीं किया तो आप सभी जरूर डाउनलोड कीजिए, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, प्लस previous year question का भी लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, तो जरूर डाउनलोड करके रिवाइज कीजिए, समय आपके पास बहुत कम है। ए राइट आंसर है कुतुबन ने किया था। काव्य रचना किसने किया था? कुतुबन ने किया था। A question is the right answer. Next question है क्वेश्चन नंबर 29, हड़प्पा सभ्यता किस काल से संबंधित थी? तो पता होंगे आप सभी को, हड़प्पा सभ्यता कांस्युगीन काल से संबंधित थी, कांस्युगीन सभ्यता के नाम से भी इसे जाने जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, हड़प्पा सभ्यता का प्रचलित नाम है, तो इसे हम सभी सिंधु घाटी की सभ्यता भी कहते हैं, सिंधु घाटी की सभ्यता के नाम से जाने जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर 31 स्क्रीन पे, गौतम बुद्ध ने परिनिर्वाण कहां प्राप्त किया था? मतलब कि इसकी मृत्यु जो हुई थी वे कहां पे हुई थी? कुशीनगर में इसकी मृत्यु हुई थी। जन्म लुम्बिनी में हुआ था, लुम्बिनी बल का वन का नाम था लुम्बिनी, जो कि नेपाल में पड़ते हैं। सारनाथ में इसने प्रथम उपदेश दिया था, किस भाषा में? पाली भाषा में दिया था। अगर सर्वाधिक उपदेश की बात करें तो कहां दिया था? श्रावस्ती में दिया था सर्वाधिक उपदेश, प्रथम उपदेश सारनाथ में। बोध गया में क्या हुआ था? इसे ज्ञान की प्राप्ति हुई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, प्रथम बौद्ध संगीति महासभा कहाँ हुई थी? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो एग्जाम्स में पूछे जाते हैं। तो यह कहां हुई थी? राजगिरी में। किसके शासनकाल में? अजातशत्रु के शासनकाल में। अध्यक्ष कौन थे? महाकश्यप इसके अध्यक्ष थे। कब हुए थे? चार सौ तिरासी ईसा पूर्व में। और लास्ट वाला क्वेश्चन पूछे जाते हैं कि चौथी बौद्ध संगीति किसके शासनकाल में आयोजित हुई थी? कनिष्क के शासनकाल में, कुंडलवन कश्मीर में हुई थी, ईस्वी के प्रथम शताब्दी में। नेक्स्ट क्वेश्चन के मगध के राजा अजातशत्रु का सदैव किस राज्यों के साथ युद्ध रहा? तो यह रहा था वैशाली राज्यों के साथ में अजातशत्रु का सदैव युद्ध। नेक्स्ट क्वेश्चन के क्वेश्चन नंबर 34 स्क्रीन पे, सिकंदर के हमले के समय उत्तर भारत पर निम्नलिखित राजवंशों में से किस एक का शासन था? तो जब सिकंदर हमला कर रहे थे भारत पर, तो उस समय जो है कि भारत में राजवंश जो थे वो नंद वंश थे उत्तर भारत में। ये राइट आंसर रहेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, कनिष्क के शासनकाल की सबसे महत्वपूर्ण घटना कौन सी थी? सर्वाधिक महत्वपूर्ण घटना कौन सी थी कनिष्क के शासनकाल की? तो अभी बताए थे कनिष्क के शासनकाल में चौथी बौद्ध सभा संगीति हुई थी। सी राइट आंसर रहेंगे। यह कब हुई थी? ईस्वी के प्रथम शताब्दी में। कहा? कुंडलवन जो कश्मीर में पड़ते हैं। इसी संगीति में बौद्ध धर्म दो भाग में विभाजित हुए थे, एक हो गए हीनयान, एक हो गए महायान धर्म। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, कला की गंधार शैली से किसका संबंध नहीं है?
तो कला की गंधार शैली से किसका संबंध नहीं है? खजुराहो का संबंध नहीं है। सी राइट आंसर रहेंगे, जबकि एलोरा का संबंध है, अजंतो का संबंध है और एलिफेंटा का संबंध है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन, अकबर के समकालीन किस मुगल इतिहासकार ने अकबर को इस्लाम का दुश्मन बताते हुए आरोपों की सूची तैयार की थी? तो यह सूची तैयार किसने की थी? बदायूनी ने की थी। यह कौन थे? जो कि अकबर को पोसा था, इसकी बड़ी अमी थे। ए राइट आंसर हो जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन के मराठा विद्रोह के दमन के लिए औरंगजेब अंतिम रूप से दक्कन में कब पहुंचा था? औरंगजेब जिंदा पीर के नाम से जाने जाते हैं, सबसे विख्यात बादशाह थे मुगल शासन का, खतरनाक बादशाह जिसे कहते हैं। तो यह कब पहुंचा था? सोलह सौ नवासी में पहुंचा था। नेक्स्ट क्वेश्चन के क्वेश्चन नंबर 39 स्क्रीन पे सोलह सौ चौसठ और सोलह सौ सत्रह में सूरत में हमलों से शिवाजी को सर्वाधिक लाभ हुआ था, क्या चीज का? तो इसे एक लूट का बड़ा धन प्राप्त हुआ था। डी राइट आंसर रहेंगे, नोट करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन के चांदनी चौक दिल्ली में उन्नीस सौ बारह में लॉर्ड हार्डिंग पर बम फेंकने की योजना किसकी थी? तो यह योजना किसकी थी? राजबिहारी बोस की थी। ए राइट आंसर हो जाएंगे। राजबिहारी बोस ने यह योजना बनाए थे जो कि लॉर्ड हार्डिंग द्वितीय पर बम फेंका गया था। कब? उन्नीस सौ बारह में, जब कोलकाता से दिल्ली भारत की राजधानी स्थानांतरित हो रही थी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित में से पश्चिम दिशा में बहने वाली भारतीय नदी कौन सी है? पश्चिम दिशा में बहने वाली नर्मदा नदी है। बी राइट आंसर है, नर्मदा नदी पश्चिम दिशा में बहने वाली नदी है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, गंगा नदी की निम्नांकित सहायक नदियों में से किसका मार्ग उत्तरमुखी है? तो गंगा नदी की सहायक नदी कौन सी है? तो ये सभी जितने हैं गंगा की सहायक नदी है, पर उत्तरमुखी जो है यह सोन नदी है जो बिहार में पड़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्वेश्चन नंबर 43, चावल की खेती के लिए आदर्श जलवायु परिस्थितियां हैं कितनी? तो इसका राइट आंसर ऑप्शन में हो जाएंगे 100 सेमी से ऊपर वर्षा होना चाहिए कम से कम, और 25 डिग्री सेल्सियस तापमान होना चाहिए। यह चावल की खेती के लिए उपयुक्त है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्वेश्चन नंबर 44, एक ग्रह के लिए दिन का मान और उसके अक्ष के झुकाव लगभग पृथ्वी के दिन मान और झुकाव के समतुल्य है, यह कथन किसका है? तो यह कथन है मंगल के विषय में। डी राइट आंसर जाएंगे। जिस प्रकार से पृथ्वी पर जीवन है उसी प्रकार से मंगल ग्रह पर भी जीवन का संभावना है। मौसम चेंज होता है पृथ्वी पर, उसी प्रकार से मंगल ग्रह पर भी मौसम चेंज होता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर 45, प्राणियों और पादपों की जातियों में अधिकतम विविधता मिलती है, तो यह मिलती है उष्णकटिबंधीय के आर्द्र वनों में। बी राइट आंसर रहेंगे, उष्णकटिबंध के आर्द्र वनों में मिलती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 46, सूर्य के गिर्द सूर्य के गिर्द एक परिक्रमा के लिए निम्न में से कौन सा एक ग्रह अधिकतम समय लेता है? मतलब कि सूर्य की एक गिर्द की परिक्रमा करने में कौन सा ग्रह अधिक समय लेता है? तो ये लेता है बृहस्पति, जो जितना दूर रहेगा वो उतना समय लेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, प्रेशर कुकर में भोजन शीघ्रता से पक जाता है क्योंकि? क्वेश्चन नंबर 47 है, तो सी राइट आंसर हो जाएंगे, उच्च दाब के कारण जल का क्वथनांक बढ़ जाता है, जिसके कारण प्रेशर कुकर में खाना जल्द पकता है या शीघ्रता से पकता है, जल्द पकता है क्वथनांक बढ़ जाने के कारण। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्वेश्चन नंबर 48, वायु दाब में जल की तुलना में पारे के उपयोग की प्राथमिकता देना देने का कारण है, तो डी राइट आंसर हो जाएंगे, पारे का घनत्व अधिक होता है जबकि वाष्प दाब क्या होता है इसका कम होता है, इसीलिए जो कि वायुमंडल में जल की तुलना में पारे का उपयोग को प्राथमिकता दिया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्वेश्चन नंबर 49 है, स्थिर आलम से लटके एक लंबे धागे से बांधा एक छोटा पदार्थ इधर उधर झूल रहा है, तो पदार्थ की स्थिति क्या होगी, जिसे दोलन भी कहते हैं, ये दोलन कर रहा है। बी राइट आंसर हो जाएंगे, गति ऊर्जा दोलन के बीच अधिकतम होगी, गति ऊर्जा कहां होगा, दोलन के बीच में अधिकतम होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, लास्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 50 है, पारे की दो बूंदों को स्पर्श में लाने पर वे मिलकर एक बड़ी बूंद बनाती है, इसका कारण है द्रव द्वारा न्यूनतम पृष्ठ क्षेत्रफल बनाए रखना। सी राइट आंसर रहेंगे, नोट करेंगे आप सभी। तो चलिए दोस्तों आज का ये सेट कंप्लीट हुए। आज का ये सेट आप सभी को कैसा लगा प्लीज कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। अगर आज का ये सेट अच्छा लगा हो, हेल्पफुल लगा हो, तो आप इस वीडियो को लाइक कीजिए और अपने दोस्तों में जरूर शेयर कीजिएगा। स्टडी से रिलेटेड जो भी व्हाट्सएप फेसबुक ग्रुप हो उनमें जरूर शेयर कीजिएगा, और जो भी स्टूडेंट स्टेनो एएसआई का तैयारी कर रहे हैं उसे जरूर शेयर कर दीजिएगा, अपने फ्रेंड में जरूर शेयर कर दीजिएगा ताकि वो भी इस वीडियो का फायदा उठा पाए, उससे भी कुछ फायदा हो जाए इस वीडियो से। तो चलिए चैनल से नहीं जुड़े हैं तो नीचे का सब्सक्राइब बटन दिया, चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद एक घंटी बनकर आता है उसे प्रेस कर दीजिएगा, ऑल नोटिफिकेशन लिखा रहता है उसे प्रेस कर लीजिएगा, तभी आपको क्लास का नोटिफिकेशन मिलेगा। तो चलिए मिलते हैं, जय हिंद, वंदे मातरम।